चिंगारिया ये जो मेरे सीने में हैं दफन इनको जरा देखे हवा बन जाओं मैं अगा ब्रहमास्त्र का सफर शुरू हुआ 2011 में जब मैं शिमला में हिमालय के परवतों के बीच था मेरी पहली फिल्म रिलीज हो चुकी थी और मैं अपनी दूसरी फिल्म की स्क्रिप्ट पे काम कर रहा था हमारे पहाडों में जो एनरजी है जो स्पिरिच्यूालिटी महसूस होती है उसका मेरे जिंदगी पे बहुत ही गहरा असर रहा है और मैं मानता हूँ कि उसी एनरजी से प्रमास्त्र के विजिन का जनम हुआ शुरुआत से प्रमास्त्र का विजिन ये था कि हम एक ऐसा सिनेमाटिक स्पेक्टिकल क्रियेट करें जो हमारे देश में पहले कभी ना देखा गया हो इस फिल्म में हम एक नई, अलग, अंदेखी दुनिया क्रियेट करें मॉडर्न टेक्नोलजी का उप्योग करके लेकिन इस फिल्म की नीव हमारी संस्कृती, भारत की पौरानिक कथाए और हमारी स्पिरिचुआलिटी से प्रेरित हो प्रमास्तर की कहानी इतनी विशाल थी कि वो एक फिल्म में समा नहीं सकती थी तो मैंने निर्नाय लिया कि ये फिल्म तीन भाग में होगी अट ट्रिलजी ये सब सोच तो लिया था पर अब फिल्म बनाए कैसे जो द्रिश्यों मेरे दिमाग में घूम रहे थे उन्हें बड़े परदे पर लाए कैसे मुझे एक नए तरीके की फिल्मेकिंग सीखनी पड़ी बहुत रिसर्च करना पड़ा और फिर मुझे समझ में आया कि जो विजूल एफेक्स जो स्केल और उसके लिए जो बजट हमें चाहिए था वो पहले किसी भारतिय फिल्म को मिला नहीं था लेकिन मुझे हमेशा विश्वास था कि अगर हम ये सब चैलेंजिस को ओवकम करके ब्रमास्त्र को सही तरीके से बना पाए तो ये फिल्म इंडियन सिनेमा के लिए एक बहुत ही नई, अमबिशिस और कमाल की अचीवमेंट हो सकती है एक ऐसी फिल्म जिस पे पूरे देश को गर्व हो जब ये जवानिय दिवानी रिलीज हुई थी I was 29 years old और जब ब्रमास्त्र रिलीज होगी I will be 39 कि इतने वक्त और मेहनत की ज़रूरत थी ताकि हम हमारे ओडियन्स के लिए एक ट्रूली हाई क्वालिटी वान्स इन लाइफटाइम मुवी एक्सपीरियन्स क्रियेट कर सके ब्रमास्त्र के साथ